दोस्तो आज के वीडियो में हम कंपेर करने वाला है Qualcomm की तरफ से आने वाला Qualcomm Snapdragon 695 जो की एक लेटेस्ट प्रोसेसर है एकदम रिसेंटली लॉंच्ट हुआ है उसके साथ Mediatek की तरफ से आने वाला Mediatek Dimensity 810 का और देखते हैं इन दोनों प्रोसेसर में कौन सा प्रोसेसर बेट 2020 को तो यह भी एक लेटेस्ट प्रोसेसर है मगर स्लाइटली लेटेस्ट प्रोसेसर है Snapdragon 695 अब आते हैं CPU फैब्रिकेशन प्रोसेस पे दोनों ही प्रोसेसर के साथ हम लोगों को 6 नानोमीटर का फैब्रिकेशन प्रोसेस देखने के लिए मिलता है और यह चीज़ दो हम 64-bit का octa-core structure देखने के लिए मिलता है यानि कि दोनों प्रोसेसर पे ही task distribution और multitasking के लिए 8 hard code दिया गया है अब आता है CPU clock speed पे दोनों ही प्रोसेसर के साथ हम लोगो 226 का big little approach देखने के लिए मिलता है जहां पा Snapdragon 695 की बात करेंगे तो यहां पर 2 code मिलता है ARM की तरफ सेन वाला ARM Cortex A78 के उपर जो की cryo 660 से बना हुआ है और जिसको clock किया गया है 2.2 GHz के उपर और बाकी का जो 6 efficient code देखने के लिए मिलता है वो मिलता है ARM Cortex A55 के उपर जहां पर clock speed देखने के लिए मिलता है 2.0 GHz MediaTek Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहां पर 2 code मिलता है ARM की तरफ सेन वाला ARM Cortex A76 के उपर जो थोरा सा पूराना code है और जिसको clock किया गया है 2.4 GHz के उपर और बाकी का जो 6 efficient code यहां पर मिलता है A55 के उपर जो की clock किया गया है 2.0 GHz के उपर Dimensity 810 पे clock speed थोरा सा ज्यादा देखने के लिए मिलता है मगर Snapdragon 695 पर यहां पर latest code दिया गया है तो यहां पर CPU clock speed के मामले में Snapdragon 695 बेटर प्रोसेसर है अब आते हैं GPU पे यानि कि Graphics Processing Unit पे Snapdragon 695 पे हम लोगों को देखने के लिए मिलता है Qualcomm Adreno 619 GPU जो की एक 6 nm के उपर बना हुआ GPU है और जिसको clock किया गया है 975 MHz के उपर 975 MHz के उपर जहां पर Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहां पर देखने के लिए मिलता है ARM Mali G57 MC2 GPU जो की एक dual core GPU है और जिसको बनाया गया है 7 nm के GPU पर जिसको कितने पर clock किया गया है यह ठीक से बताया नहीं गया है मगर GPU performance पर बात करेंगे यानि कि Scores पर बात करेंगे तो यहां पर 103 points के लगभग मिलता है Snapdragon 695 पर जहां पर MediaTek Dimensity 810 पर देखने के लिए मिलता है 98 points के आसपास तो Graphics Processing Unit पर Snapdragon 695 बेटर प्रोसेसर है आब आ camera support पर Snapdragon 695 पर हम लोगों को triple camera तक का support देखने के लिए मिलता है जहां पर triple camera में 13 plus 13 plus 30 megapixel नहीं तो dual camera में 16 plus 16 megapixel और single camera में 32 megapixel का camera का support दिया गया है और 32 megapixel के साथ MF-NR, Multiframe Noise Reduction और triple ISP भी देखने के लिए मिलता है और zero subtle lag भी देखने के लिए मिलता है और जहां पर maximum camera का यहां पर use किया जा सकता है 108 megapixel Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहां पर maximum dual camera तक का ही support देखने के लिए मिलता है जहां पर dual camera में 20 plus 16 megapixel और single camera में maximum 64 megapixel तक का ही support मिलता है और dual ISP भी यहां पर मिलता है और zero subtle lag भी इस processor के साथ देखने के लिए मिलता है तो camera support के मामले में भी snapdragon 695 better processor है अब आता है video capture resolution पे snapdragon 695 पे 4K पे up to 30fps तक full HD वीडियो up to 60fps तक और HD 720p वीडियो up to 120fps तक का recording का support मिलता है जहां पर Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहां पर 4K पे up to 30fps, full HD वीडियो up to 120fps और HD 720p वीडियो up to 240fps तक का recording का support मिलता है तो video capture के मामले में Dimensity 810 better processor है अब आता है connectivity पे snapdragon 695 पे हम लोगों को 5G modem का support देखने के लिए मिलता है यानि कि integrated 5G modem यहां पर नहीं मिलता है तो यहां पर जो 5G modem यूज किया गया है वो है Qualcomm की तरप सही आने वाला X51 5G modem जहां पर 5G पे downloading speed मिलता है maximum 2.5 Gbps तक और 4G पे 800 Mbps तक और uploading speed पे 1.5 Gbps तक का मिलता है maximum 5G पे और 4G पे 210 Mbps तक जहां पर Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहां पर integrated 5G modem देखने के लिए मिलता है जहां पर downloading speed maximum मिलता है 2.77 Gbps तक और uploading speed maximum मिलता है 1.2 Gbps तक तो modem support के मामले में में ही snapdragon 695 beta processor है अब आता है display support पे दोनों ही processor के साथ हम लोग को maximum full hd plus तक का ही display का support देखने के लिए मिलता है और दोनों प्रोसेसर पे ही maximum 120 Hz तक का ही refresh rate का support मिलता है तो display support और refresh rate इस दोनों मामले में ही दोनों प्रोसेसर बिल्कुल एक जैसा ही है अब आता है RAM support पे दोनों ही processor के साथ maximum LPDDR4X तक का ही RAM का support देखने के लिए मिलता है और जहाँ पर snapdragon 695 की बात करेंगे तो यहाँ पर dual channel पे LPDDR4X RAM अगर use करेंगे तो 2133 MHz यानि की 233 MHz तक का maximum RAM frequency मिलेगा और maximum RAM यहाँ पर use किया जा सकता है 8GB जहाँ पर media tech Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहाँ पर dual channel पे LPDDR4X RAM अगर use किया जाता है तो maximum RAM frequency मिलेगा 2133 MHz और maximum RAM यहाँ पर use किया जा सकता है 12GB तक तो यहाँ पर RAM support के मामले में Dimensity 810 beta processor है अब आता है storage support पे दोनों ही प्रोसेसर पे maximum EMC 5.1 और UFS 2.1 और UFS 2.2 तक का ही storage का support देखने के लिए मिलता है तो इस मामले में भी दोनों प्रोसेसर बिल्कुल सेम है अब आता है Antutu Scores पे Snapdragon 695 का अभी तक Antutu Score disclose नहीं हुआ है तो अगर जब disclose होगा तो मैं आप लोगों को inform कर दूँगा और Miratek Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहाँ पर इसका Antutu Score निकल के आता है 3,80,458 points 3,80,408 points जहाँ पर Geekbench की बात करेंगे तो यहाँ पर भी मामले बिल्कु सेम है यहाँ अभी तक disclose नहीं हुआ है Snapdragon 695 का Scores और Dimensity 810 की बात करेंगे तो यहाँ पर single core पर maximum मिलता है 602 points और multi core पर मिलता है 1833 points 1833 points अब आता है side by side comparison पे कौनसा प्रोसेसर में कौनसा डिपार्टमेंट पे बेटर निकल के आया Snapdragon 695 पे हम लोग को बेटर CPU देखने के लिए मिलता है बेटर GPU देखने के लिए मिलता है बेटर camera support देखने के लिए मिलता है मकर यह भी slightly better है camera support और modem support पे भी यहाँ पर slightly better है Snapdragon 695 जहाँ पर Miriatek Dimensity 810 की बात करेंगे तो यह video capture resolution के मामले में स्लाइटली बेटर है और RAM support के मामले स्लाइटली बेटर निकल के आता है तो आज के battle car real winner निकल के आता है Qualcomm Snapdragon 695 अब यह तो हो गया specifications कौन सा phone में हम लोग को यह processor देखने के लिए मिलता है यही है मुद्दे की बात सुनने में हरा है कि Redmi Note 11 series जो इंडिया पे launch होने वाला है उसका vanilla variant Redmi Note 11 पे Snapdragon 695 देखने के लिए मिल 5G जो recently launch हुआ है Poco M4 Pro जो launch होने वाला है और Redmi Note 11 T जो की rebranded version है Redmi Note 11 का China पे जो launch हुआ है वो भी launch होने वाला इंडिया पे 30 November को तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया और कौन सा कौन सा processor का आप लोग comparison चाते हैं यह comment करके बता सकते हैं और वीडियो पसंद आया तो like कर द